हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसे पढ़ेंगे दोस्तों जिसका नाम है On Going On A Journey, जिसे लिखा है विलियम हैजलिट ने। इसमें दोस्तों हैजलिट ने यह ऐसे लिखी। उनका जन्म हुआ 10 अप्रैल 1778 में यूके लंदन में। उनकी मृत्यु हो गई 18 सितंबर 1830 लंदन में। उन्होंने इसे सबसे पहले पब्लिश कराया था दोस्तों न्यू मंथली मैगजीन में, जो कि 1822 में पब्लिश हुई थी। इन्होंने इसके बाद इसे पब्लिश कराया विलियम हक्सले के फेमस वर्क टेबल टॉप में, मास्टरपीस की तरह ये पब्लिश हुआ और लोगों के दिल में छप गया। वहाँ पे आर स्टिलविसी ने इसे फेवरेट पोएम का खिताब दिया और कहा कि the person not read this story और essay should be pay a fine, जिसने इस ऐसे को नहीं पढ़ा उसे फाइन देना होगा। तो आइए दोस्तों हम इस ऐसे को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें बताई गई हैं। सबसे पहले हैजलिट कहते हैं कि कहीं पे भी अगर आप जाएं किसी भी नेचर के जगह पे, तो आपको अलोन जाना चाहिए, मतलब अकेले जाना चाहिए, क्योंकि नेचर को अकेले ही समझा जा सकता है। अगर आप किसी ट्रैवल एजेंट या किसी के साथ जाते हैं तो वो आपको बातें करने में ही उलझा देगा और आप हर चीज़ को भूल जा सकते हैं। इसलिए मैं हमेशा अलोन जाता हूँ, अकेला घूमता हूँ नेचर को। और ये जो नेचर होता है दोस्तों, उसे मैं ऐसा डूब के, अ, फील करता हूँ कि मैं लंदन को भी, अपने जो जन्म स्थान है लंदन को भी भूल जाता हूँ और उस नेचर में घुस जाता हूँ। और जो गाइड मुझे वहाँ पे बताता उससे मैं बोर हो सकता था, इसलिए मैं अलोन उस जगह पे चला जाता हूँ और उस नेचर की जो ब्यूटी है उसे इमेजिन करता हूँ, उसे फील करता हूँ। इसके बाद हार्जलेट कहते हैं दोस्तों कि अगर कोई गाइड मुझे परेशान करने लगता है कि आइए सर मैं आपको दिखाऊंगा, और मुझे बोर करने लगता है उस नेचर प्लेस में, तब मैं एक गेम खेलने लगता हूँ ताकि मैं उसे अवॉइड कर सकूँ। और मैं नेचर के एलिमेंट को जब मैं देखता हूँ उसके बाद, तब मैं काफ़ी साइलेंस से देखता हूँ ताकि वह मुझे अच्छे से समझ में आए और मैं उसे फील कर सकूँ।
इसके बाद वो कहते हैं दोस्तों कि मुझे यह भी इरिटेट लगता है गाइड लोग का कि वो यह बताने लगेंगे कि देखिए यहाँ पे क्या लाइक्स अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, क्या डिसलाइक्स हैं इस जगह के। ये सब लगता है जैसे कि मैं कंपनी में इंटरव्यू ले रहा हूँ, उस तरह वो एक्सपीरियंस देते हैं मुझे कि इस जगह का ये लाइक है या डिसलाइक है, इसलिए मैं गाइड को अवॉइड करता हूँ। आगे हैज़लिट कहते हैं दोस्तों कि जब मैं नेचर को फील करना चाहता हूँ तो मैं गाइड के सहारे क्यों करूँ? मैं देखना चाहता हूँ, मैं इमेजिन करना चाहता हूँ, मैं नई नई चीज़ों को देखना चाहता हूँ, क्योंकि वो पर्सन मुझे सिर्फ अपने पास्ट एक्सपीरियंस को बताएगा जो उसने देखा है, मैंने क्या देखा है या मैं वहीं पे देख सकूँगा। इसलिए मुझे अलोन जाना, अकेला नेचर में बैठना और नेचर को अपने तरीके से फील करके अपनी व्यू को देखना और उसे बुक्स में लिखना अच्छा लगता है। मैं हमेशा अपने एक्सपीरियंस को, उस जगह के एक्सपीरियंस और व्यू चार्जेस को लिखना चाहता हूँ और उसे ट्रेवल करना चाहता हूँ लेग से, पैदल चल के, ताकि मैं हर चीज़ को देख सकूँ। अगर मैं किसी ऐसे, अ, कार या स्कूटर से जाऊँगा या फिर बाइक से, तो मैं उस चीज़ को धीरे-धीरे नहीं देख पाऊँगा, मतलब पूरा व्यू नहीं ले पाऊँगा। इसलिए मैं लेग्स की मदद से जाता हूँ और पैदल चलता हूँ, ताकि मैं उस जो जगह है उसके जो व्यू है, उसकी जो इमेजिनेशन है, उसके जो नेचर है ब्यूटी का, उसे मैं अच्छे से इमेजिन कर सकूँ और एक पर्सन की तरह उसे ऐसे में एक्सप्रेस कर सकूँ और बता सकूँ कि क्या-क्या इमेजिन, अ, और क्या-क्या अच्छी चीज़ें मैं वहाँ देख सका, उसे अच्छे से एनालाइज कर सकूँ। इसलिए मैं हमेशा साइलेंस और अलोन में उस नेचर को देखना चाहता हूँ, उस जगह को देखना चाहता हूँ। और जब मैं ये देखता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि मैं और, अ, अदर्स थिंग्स भूल जाऊँ, जैसे कि मैं अपने लंदन को, अपने वर्क ऑफ लोड सारी चीज़ें मैं भूल जाऊँ और सिर्फ नेचर के पीस और साइलेंस को महसूस करूँ और उसमें व्यू दूँ और अपने एक्सपीरियंसेस को उस ऐसे में लिख कर बता। इसके बाद दोस्तों विलियम हैज़लिट यह कहते हैं कि मैं इसलिए ऐसा करता हूँ क्योंकि मैं कोई महान एसेस्ट नहीं हूँ, मैं एक सिंपल सा एसेस्ट हूँ। जो महान होते हैं, जो महान बड़े-बड़े एसेस्ट होते हैं, वो एक्सपीरियंस कर लेते हैं एज अ गाइड के रहने का उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नॉलेज नॉनसेंस आवाज़ें उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे कि हो गए सैमुअल टेनल कॉलरिज जो हैं, एस डी कॉलरिज, वो एक महान ये हैं, एसेस्ट हैं, पोइट हैं, तो उन्हें यह फ़र्क नहीं पड़ता कि वो क्या देख रहे हैं, नॉइज़ सुन रहे हैं, वो सिर्फ उसमें खो जाते हैं। पर मैं ऐसा नहीं कर सकता क्योंकि मैं उन जैसा महान नहीं हूँ। उनके पास बड़े बड़े आइडियाज़ हैं, वो काफ़ी वर्क हार्ड कर चुके हैं और उन्हें बेटर एक्सपीरियंस पता है, इसलिए वो ऐसा कर सकते हैं। वैसे वो मेरे साथ आते इस नेचर के जगह पे तो वो बेस्ट कैंपेनियन बन सकते थे, पर वो वो एक महान है। पर चार्ल्स लेविस जो हैं वो इंडोर में बेस्ट हैं पर आउटडोर में नहीं। पर वो भी एक अच्छे हैं, मैं उन्हें बैड कैंपेनियन नहीं दूँगा क्योंकि वह इंडोर्स में, होटल्स में अच्छी अच्छी बातें बताते हैं और वो दिखाते हैं कि क्या क्या वहाँ पे नोज थिंग्स हैं, पिक्चर्स, इमेजिनेशन वो इंडोर्स को दिखाते हैं। पर मैं यहाँ आउटडोर की बातें कर रहा हूँ, इसलिए मैं वापस नेचर्स में आता हूँ। क्या इमेजिनेशंस होता है वहाँ। यह सब बातें मैं इसलिए बता सकता हूँ क्योंकि मैंने एक बार एक पिक्चर इंस्पिरेशन में पोल एंड वर्जीना के नॉवेल्स में देखा था, वेल एंड बेल्सी की फैमिली में, कि वह काफ़ी अच्छे से नेचर्स को डिस्क्राइब। इसके बाद मैंने एक लाइब्रेरी में standing drama falling fatter behind high pots all are deserts में देखा है और वहाँ पे पढ़ा है। वैसे मैं यह सवाल पूछना चाहता हूँ कि what is China? China क्या है? वह सिर्फ एक स्पेस इंक्रीजिंग मैप है जिसे मैं स्पेस से एक छोटा सा मैप की तरह देख सकता हूँ। चाइना मेरे लिए वैल्यूएबल नहीं है, मैं उसे तो ऑरेंजेस के वैल्यूएबल भी नहीं मानता। वो मेरे लिए कोई वैल्यूएबल नहीं है, वो बस एक पीस ऑफ लैंड है या मैप में वो स्पेस से दिख जाता है। इसके बाद दोस्तों विलियम एक और घटना का जिक्र करते हैं। एनलेस की बर्थडे पार्टी में मैंने स्वेज एनलेस को डिस्क्राइब किया था लेवल ऑफ डी हेन सुंदर वॉलन ने, जहाँ पे मैं बार बार जाना चाहता हूँ। Alone and travel imagination limited होती है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ इमेजिनेशन लिमिटेड होती है क्योंकि वो सिर्फ एक वियर ऑफ मैप है, वहाँ पे सिर्फ I understand this is a part of a map, just a map, और इसी को मैं बाहर जाकर देखता हूँ।
और देखते ही तुरंत पेपर या ऐसे में उतार देता हूँ ताकि मैं भूल ना जाऊँ, क्योंकि जब मैं दूसरा देखता हूँ तो पहला भूल जाता हूँ और तीसरा देखता हूँ तो दूसरा भी भूल जाता हूँ। इसलिए यह एक layer by layer, part by part में मेरे दिमाग से वैनिश ना हो जाए, इसलिए मैं इसे लिख भी देता हूँ। उसके बाद वो कहते हैं फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे कि मैं भूल जाता हूँ, जैसे कि मैंने एक खंडर देखा, एक इक्वाडोर देखा और एक पेरिस देखा फॉरेन कैंपेनियन में, मैंने फ्रांस में पेरिस देखा, एफिल टावर्स देखे, इमेजिनेशंस पिक्चर्स देखे उस जगह के, पर मैं उसे सिर्फ यही ला पाया कि foreign give me just a knowledge, वो सिर्फ मुझे एक नॉलेज दे रहा था वो पिक्चर, इसलिए मैं चुपचाप उसे देखता रहा, पर मैं उसे जल्द ही भूल जाऊंगा, इसलिए मैं उसे लिख ले रहा हूँ। इसीलिए मैं ये भी बताना चाहता कि ट्रैवलिंग ही बेस्ट थिंग नहीं है, घर में भी रहना, एक कंट्री बिसाइड में अपने कंट्री के अंदर रहना भी बेस्टेस्ट थिंग है, क्योंकि जब हम बाहर जाते हैं, बाहर घूमते हैं, तो हम सिर्फ small travel of temporary enjoy कर पाते हैं, पर हाउस में हम परमानेंट रहते हैं, तो उस टेम्पोररी इंजॉय को हम कैसे एक्सपीरियंस कर पाएंगे? बस हम वही नॉलेज एक्सपीरियंस कर पाएंगे जो कि मुझे वहाँ पे जाकर मिलेगी। इसलिए जॉनसन ने भी इसे कहा था, travel did not charms on conversation, क्योंकि ट्रैवल जो है वो नहीं चार्म दे सकता है कॉन्वर्सेशन में। इसलिए मैं ये भी नहीं कहता कि ट्रैवलिंग ही बेस्ट थिंग है। और यहीं पे ऐसे ख़त्म हो जाती है दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। मैं आपसे नई स्टोरी में नए ऐसे में मिलूँगा, तब तक के लिए बाय बाय, thank.